हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आ गए हैं सब लोग। चलिए तो अभी आप लोग स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल कर रहे थे, अब हम लोग फ्लूइड मैकेनिक्स की क्लास शुरू करने जा रहे हैं, या जिसे आप लोग हाइड्रोलिक्स भी कहते हैं। ठीक है, आज पांडे सर ने थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी खींच दिया, आज मेरा भी स्वास्थ्य थोड़ा सा ठीक नहीं था तो मेरे को भी थोड़ा सा आराम मिल गया। मैं क्लास स्टार्ट करता हूँ, चलिए शुरू करते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों, good evening, good evening to each and every one, good evening. एक बार शेयर कर दीजिए सब लोग, सब लोग एक बार शेयर कर दीजिए, ग्रुप में डाल दीजिए, क्लासेस स्टार्ट हो गई हैं। हम लोग आज एफएम में, हाइड्रोलिक्स में हम लोग आज पाइप फ्लो के क्वेश्चंस करेंगे, पाइप फ्लो के बारे में पढ़ेंगे। Good evening Satish, good evening Seema, good evening Rohit, good evening everyone, good evening each and everyone. ठीक है, तो चलिए, तो हम लोग प्रैक्टिस सेशन जो कर रहे हैं, जो प्रैक्टिस सेशन हम लोग कर रहे हैं, हम लोग जो प्रैक्टिस क्वेश्चन आपको करा रहे हैं, उस प्रैक्टिस क्वेश्चन में आज का जो टॉपिक है, आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक क्या है? आज का जो टॉपिक है, हम लोग जो फ्लूइड मैकेनिक्स का प्रैक्टिस सेशन कर रहे हैं, तो अभी तक हमने लास्ट क्लास तक बर्नौली के क्वेश्चन आपको कराए थे ना, लास्ट क्लास तक हमने आपको बर्नौली के क्वेश्चंस कराए थे। अब बर्नौली पे क्वेश्चंस हो गए हैं, तो अभी हम लोग जो प्रैक्टिस करने जा रहे हैं वो पाइप फ्लो पे करेंगे या फ्लो थ्रू पाइप्स। तो किस चैप्टर पे हम प्रैक्टिस करने जा रहे हैं? Flow through pipes. कभी-कभी हम लोग इसको शॉर्ट में पाइप फ्लो भी कह देते हैं। तो इसकी प्रैक्टिस करने से पहले थोड़ा सा हमेशा की तरह इस पे थोड़ा डिस्कशन होगा। Vinay Prajapati, Shail Kumari, good evening, good evening बच्चों, good evening, good evening, good evening. आइए क्लास स्टार्ट करा जाए। ठीक है, तो देखिए भाई, हम लोग जो प्रैक्टिस क्वेश्चन करने जा रहे हैं उसका टॉपिक क्या होगा? Flow through pipes. This is very very important, this is very very important, very very important for JE and A examination. बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे क्वेश्चंस हर बार पूछे ही पूछे जाते हैं, हर बार आना ही तय है।
बात समझ में आया? तो पाइप फ्लो का मतलब क्या होता है? क्या सिर्फ पाइप में पानी अगर बह रहा है तो उसे आप पाइप फ्लो समझेंगे? बताइए भाई, क्या पाइप में अगर पानी बह रहा है इस तरह से तो क्या ये भी पाइप फ्लो है? नहीं, ये पाइप फ्लो नहीं है, ये ओपन चैनल फ्लो है। जब पाइप में पूरा भर करके पानी बह रहा हो, जब पाइप में पूरा भर करके पानी बह रहा हो, अंडर प्रेशर फ्लो हो रहा हो, तो उस प्रकार के फ्लो को हम लोग क्या कहते हैं? पाइप फ्लो कहते हैं। ये कंफ्यूजन क्लियर रखिएगा, कई बार बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि पाइप फ्लो का मतलब है कि पाइप में पानी बह रहा है तो भी तो पाइप फ्लो ही होगा, ऐसा कंफ्यूजन बच्चों के दिमाग में रहता है, तो ये कंफ्यूजन मत रखिएगा। जैसे कि ये पाइप फ्लो नहीं है, ये पाइप फ्लो नहीं है, this is not pipe flow, this is the pipe flow. Pipe flow का मतलब है flow under pressure through through the pipe, pipe के द्वारा होने वाला flow under pressure. Ramesh Kumar, Kuldeep, Vinay, good evening बच्चों, गुड इवनिंग। हम लोग क्लासेस शुरू कर रहे हैं, ठीक है। तो पाइप फ्लो के क्वेश्चन लगाने के लिए ना, अगर पाइप फ्लो के आपको क्वेश्चंस लगाने हैं भाई, तो सबसे पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट बातें समझनी पड़ेंगी, कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला समझने पड़ेंगे, ठीक है ना। फुली फिल होकर के फ्लो होगा तभी उसे हम पाइप फ्लो कहेंगे। पाइप फ्लो में एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होता है लॉसेस का, वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। किसका कॉन्सेप्ट होता है? लॉसेस का। लॉसेस कितने प्रकार के होते हैं? लॉसेस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है मेजर लॉस और दूसरा होता है माइनर लॉस, ठीक है ना। एक होता है मेजर लॉस और दूसरा होता है माइनर लॉस, ठीक है। तो इन दोनों लॉसेस को कवर करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन इन्हीं दोनों लॉसेस से ही आपको दिखाई पड़ेंगे। अमूमन आप देखिएगा ज़्यादातर प्रश्न आपको इन्हीं लॉसेस से ही दिखाई पड़ते हैं। जब तक आप ये दोनों लॉसेस नहीं क्लियर होंगे तब तक आपको दिक्कत आएगी। तो आइए देखते हैं जरा लॉसेस में क्या-क्या पढ़ना है आपको। जो क्वेश्चन मैं कराने जा रहा हूँ ना, उन क्वेश्चंस को कराने से पहले आपको थोड़ा सा मैं कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, वो कॉन्सेप्ट सीख जाओगे तभी क्वेश्चन आप लगा पाओगे। तो अगर लॉसेस का हम लोग बात करें तो पहला लॉस कौन सा होता है? Major loss. मेजर लॉस क्यों होता है? मेजर लॉस का कारण क्या है? Major loss is due to friction.
और माइनर लॉसेस के कई सारे कारण हैं। There are so many reasons of minor losses. अभी हम माइनर लॉसेस पे नहीं जा रहे हैं, फिलहाल आज की क्लास में हम माइनर लॉसेस पे नहीं जा रहे हैं, जैसे सडन इनलार्जमेंट, जैसे सडन कॉन्ट्रैक्शन, जैसे एग्जिट लॉसेस, जैसे एंट्री लॉसेस, पाइप अगर आपकी बेंड हो गई तो bend losses, there are so many losses. तो फिलहाल हम इस पे नहीं जा रहे हैं, फिलहाल हम इसको आज नहीं कवर कर रहे हैं, किसी और दिन कवर करेंगे, क्योंकि आज जो सवाल हमें लगवाना है, जो कॉन्सेप्ट बताना है, वो कॉन्सेप्ट कहाँ से डील करता है, वो कॉन्सेप्ट डील, डील करता है मेजर लॉसेस से। मेजर लॉस का रीजन क्या है? फ्रिक्शन। फ्रिक्शन के कारण हेड लॉस होता है, फ्रिक्शन के कारण हेड लॉस होता है। और हेड लॉस का एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा, H F is equal to four F L V square upon two G D. लेकिन सिर्फ एक फार्मूले से काम नहीं चलेगा, आज हम आपको दो फार्मूले और पढ़ाने वाले हैं। क्या आज का हमारा क्लास का जो कॉन्सेप्ट है उस किस कॉन्सेप्ट पे हम बात करेंगे बच्चों, इतनी बात समझ में आई। आज मुख्य रूप से हम किस पे बात करेंगे, इसकी बात करेंगे। आज फॉर्मूले आपके सामने डिराइव करके दिखाएंगे कि किस तरह से किन फॉर्मूलों से आपको डील करना है। This class is going to be very very important class for your preparation. आप अगर प्रिपेयर कर रहे हैं आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने जा रही है, क्योंकि इस पूरे कॉन्सेप्ट को डिटेल में करेंगे फिर क्वेश्चंस पे आएंगे, क्योंकि ऐसा कॉन्सेप्ट है अगर डिटेल में नहीं करेंगे तो क्वेश्चंस आप लगा ही नहीं पाओगे, समझ ही नहीं पाओगे। तो आज की क्लास में मुख्य रूप से हम मेजर लॉसेस को देखेंगे और मेजर लॉसेस में हम किस फॉर्मूले को देखेंगे। Four F L V H F, head loss H F is equal to four F L V square upon two G D, four F L V square upon two G D. एक बार थम्सअप करके सब लोग बता दो कि आप सब क्लास में हो। ये स्क्रीन मुझे बड़ी शांत दिखाई पड़ रही है, तो चलती हुई दिखाई पड़ेगी तो समझ में आएगा, ठीक है ना। ये फार्मूला जो आप पढ़ते हो, ये जो फार्मूला आप पढ़ते हो, मैं इसी से शुरुआत करूंगा, मैं इसी से शुरुआत करूंगा। इसको मैं एफ डैश लिखता हूं, इसको मैं क्या लिखता हूं, F dash, four F L dash V square upon two G D. और इसका नाम मैं क्या देता हूं, इस फॉर्मूले का नाम मैं क्या देता हूं, यानी एफ डैश का नाम क्या होता है, मैं इसका नाम देता हूं फैनिंग फ्रिक्शन कोफिशिएंट। देखिए इस टॉपिक में सारा खेल फार्मूलों का है, इस टॉपिक में सारा का सारा खेल जो है वो फार्मूलों का है। इस फार्मूलों को अगर आप समझ गए तो ये पूरा टॉपिक समझ जाएंगे। जो पढ़ाने जा रहा हूं बहुत इंपॉर्टेंट है, कोरिलेट करके पढ़ाऊंगा, मजा आ जाएगा आपको। इसका नाम क्या होता है? फैनिंग फ्रिक्शन कोफिशिएंट। क्या नाम होता है बच्चों, एक बार सब लोग बता दो। ये फार्मूला कभी नहीं भूलेगा सर। अभी इससे संबंधित दो फार्मूले और बताऊंगा, अभी तो एक नहीं भूलेगा ना, अभी दो और बताऊंगा और तीनों नहीं भूलेगा। और जिसको तीनों फार्मूले नहीं आएंगे ना, वो एग्जाम क्रैक नहीं कर पाएगा, जहां दिक्कत होगी उसको, पक्का दिक्कत होगी उसको। एक होता है डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर या मूडीज फ्रिक्शन फ्रिक्शन फैक्टर, अब उस पर आते हैं। दूसरा जो फॉर्मूला हमारा होता है वो होगा H F is equal to F L V square upon two G D. This is the formula. जहां पे जो एफ है ना, इस एफ का नाम क्या है? डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर, या इसको हम लोग कई बार मूडीज फ्रिक्शन फैक्टर भी कहते हैं। मैं एक लिख दे रहा हूं, डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर। तो सबसे पहले इन दोनों फार्मूलों से आप खूब अच्छे से कंफर्टेबल हो जाइए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। दोनों फार्मूलों को ध्यान रखिएगा, ये भी एच एफ है, ये भी एच एफ है, लेकिन यहाँ एफ डैश क्या है? यहाँ एफ डैश है फैनिंग फ्रिक्शन फैक्टर और यहाँ एफ क्या है? डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर। बोलो यार, इतनी बात समझ में आई? थम्स अप करके बताओ। दोनों फार्मूले जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, दोनों फार्मूले जानना बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने बोला ना इसका एक नाम और होता है, चाहे तो लिख दे रहा हूं आपको, मूडीज फ्रिक्शन फैक्टर। दोनों फार्मूलों को नहीं जानोगे तो सवाल नहीं समझ में आएगा। एक बार सब लोग थम्स अप करके बताओ कि दोनों फार्मूलों से कंफर्टेबल हो गए हो। क्या अंतर है समझ में आया? क्या अंतर है समझ में आया? एक F L V square upon two G D है, एक four F L V square upon two G D है। अगर इन दोनों फार्मूलों को कंपेयर करोगे तो एक रिजल्ट निकल के आता है, एक रिजल्ट निकल के आता है बच्चों। क्या रिजल्ट निकल के आता है कि F is equal to four F dash ना, ये रिजल्ट निकल के आया ना, F is equal to four F dash. यानी एफ क्या है बोलो, एफ क्या है? एफ है डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर, एफ है डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर।
एफ है डार्सी फ्रिक्शन फैक्टर और एफ डैश क्या है, फैनिंग, फैनिंग फ्रिक्शन कोफिशिएंट। तो एक जेई का क्वेश्चन तो यहीं से निकल गया कि आपसे पूछ सकता है कि कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन या फैनिंग फ्रिक्शन कोफिशिएंट और डार्सी फ्रिक्शन कोफिशिएंट में क्या रिलेशन है। एक तो यहीं पे हो गया कि इन दोनों में क्या रिलेशन है, ये बात आपको समझ में आ गई हो कि नहीं आ गई हो, मुझे थम्स अप करके बताइए। इन दोनों फार्मूलों में क्या रिलेशन है। पहला फार्मूला हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है, दूसरा फार्मूला हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है और तीसरा फार्मूला हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है, तीसरा वाला। तीन फार्मूले हो गए। अब हम चौथे फार्मूले की तरफ बढ़ रहे हैं। चौथा फार्मूला हमारे लिए जानना और जरूरी है। चौथा फार्मूला कौन सा आएगा? चौथा फार्मूला आएगा, देखिए अभी हमने एक फार्मूला डिराइव किया, H F is equal to F L V square upon two G D. अब इसी फार्मूले को, अब इसी फार्मूले को बेस लेके चलेंगे, इसी फार्मूले को बेस लेके हम लोग चलेंगे। इसको समीकरण नंबर एक बना दो, इसको इक्वेशन नंबर एक बना दो। एक फार्मूला आप जानते हो क्या होता है, Q is equal to A V। A क्या हो सकता है, pi by four D square into velocity, this is Q। यहां से अगर हम वेलोसिटी निकालना चाहें तो निकल जाएगा, आ जाएगा four Q upon pi D square. Theoretical concept भी पढ़ा दे रहा हूं बेटा थोड़ा सा, अगर थ्योरी नहीं पता होगा इसका तो इसके क्वेश्चंस नहीं निकल के आएंगे। मैं एक तीसरा फॉर्मूला निकालने जा रहा हूं या चौथा फॉर्मूला निकालने जा रहा हूं, which is very very important. वो फॉर्मूला किताबों में अमूमन आपने कम पढ़ा होगा, लेकिन क्वेश्चंस हमेशा आते हैं और खास तौर पे एडवांस लेवल के क्वेश्चंस तो आते ही आते हैं। उस पे जो मैं कर रहा हूं इसमें क्लैरिटी है कि नहीं बताओ। मैंने क्या किया, Q is equal to A V, A की value pi by four D square into V, V की value four Q upon pi D square हमने निकाल ली। यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम क्या करें, अब हमें क्या करना चाहिए, अब हमें ये करना चाहिए कि putting, putting the value of V, putting the value of V in equation number one, equation number one में हमें v की वैल्यू पुट कर देनी चाहिए। आप केवल थम्स अप करके बताइएगा जो पढ़ा रहा हूं समझ में आ रहा है कि नहीं। कहीं नहीं मिलेगा इतना डिटेल्ड में, डायरेक्ट फॉर्मूला भले मिल जाए, ये डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन नहीं मिलने वाला, ये सिर्फ यहीं जीडी पांडे सर की क्लास में मिलेगा आपको Make My Career पे।
पुट कर दीजिए। पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, पुट करेंगे तो हो जाएगा H F is equal to F L upon two G D multiplied by ये four Q upon pi D square और इस पूरे का होल स्क्वायर। यहां तक सब लोग सहमत हैं? एक एक चीज डिटेल कर रहा हूं, एक एक चीज डिटेल कर रहा हूं, ईएससी गेट लेवल तक आपको ले जा रहा हूं, आहिस्ता आहिस्ता स्क्रैच लेवल से, शून्य से शिखर तक की यात्रा है बच्चों, ये शून्य से शिखर तक की यात्रा है। आराम आराम से करेंगे और आपको मजा आ जाएगा। बोलो भाई, यहां तक किसी को कोई समस्या होनी नहीं चाहिए। अब देखो क्या करेंगे, अब मल्टीप्लाई कर देंगे, F L upon two G D, ये कितना हो जाएगा, चार चौक सोलह क्यू स्क्वायर बटे पाई स्क्वायर डी के पावर फोर, ये हो जाएगा। इसमें भी किसी को कोई समस्या हो तो बताओ, इसमें भी किसी को कोई समस्या हो तो बताओ। यहां तक हमने कुछ किया है, जो किया है उसमें किसी को कोई डाउट हो तो बताओ। आई थिंक कोई डाउट होना नहीं चाहिए। ये सब किसके बराबर आ रहा है, एच एफ के बराबर आ रहा है। अब एच एफ बराबर अगर हम फिर लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, ये हो जाएगा सोलह Q square F L upon two G D into pi square D के पावर फोर, ये आएगा। बोलो एक बार थम्स अप करके बताओ, यहां तक सबको समझ में आया बच्चों? यहां तक सबको समझ में आया? थम्स अप करके बताओ। सोलह F L Q square, सोलह F L Q square upon two G D, two G D pi square D के पावर फोर। अच्छा यहाँ देखो स्मॉल डी, यहाँ कैपिटल डी हमने गलती से कर दिया, सब जगह स्मॉल कैपिटल डी ही कर दो ना, ताकि एक ही रहे। सब जगह कैपिटल डी ही कर दो ताकि एक ही रहे, अलग अलग डी ना रहे। अब इस फार्मूले को मैं आगे लेके चल रहा हूं, इस फार्मूले को मैं आगे लेके चल रहा हूं। बोलो क्या लेके चलूंगा, देखो क्या आया, H F is equal to क्या आया, मैं इस फार्मूले को आगे लेके चल रहा हूं, सोलह एफ एल क्यू स्क्वायर, सोलह एफ एल क्यू स्क्वायर। अभी जब लास्ट में आएगा ना रिजल्ट तो मजा आ जाएगा आपको। सोलह F L Q square two G pi square और डी के पावर फाइव, एक डी यहाँ है, डी के पावर फोर है, तो कितना हो जाएगा two G pi square, two G pi square D के पावर फाइव। यहां तक में किसी को कोई समस्या हो तो बताओ, यहां तक में किसी को कोई डाउट हो तो बताओ, यहां तक में किसी को कोई डाउट हो तो बताओ। सोलह F L Q square upon two G pi square D के पावर फाइव।
Two G pi square D के पावर फाइव। अब देखो अब हम क्या लिख सकते हैं, सोलह को नीचे ला लो, सोलह को नीचे ले आओ तो एफ एल क्यू स्क्वायर बटे टू जी पाई स्क्वायर बटे सोलह मल्टीप्लाइड बाई डी के पावर फाइव। एक एक चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं, थम्स अप करके बताइए अगर समझ में आ रहा हो तो। इस इस स्टेप तक सब लोग सहमत हैं, इस स्टेप तक सब लोग सहमत हैं, इस स्टेप तक सब लोग सहमत हैं। F L Q square upon two G pi square upon सोलह डी के पावर फाइव। बोलो भाई, F L Q square upon two G pi square बटे सोलह डी के पावर फाइव। अब इस टर्म को ध्यान से देखिए, अब वो रिजल्ट आने वाला है जिसके लिए इतनी मेहनत की गई। इस टर्म को ध्यान से देखिए, इस टर्म को, इस टर्म को ध्यान से देखिए। ये टर्म क्या कह रहा है, टू, क्या कह रहा है, two G pi square upon सोलह, टू इंटू जी की वैल्यू आएगी nine point eight one, pi की value three point four one into three point four one. बोलो यार, यहाँ तक कोई डाउट हो? यहाँ तक कोई डाउट नहीं है? बोलो भाई, यहाँ तक कोई डाउट नहीं है ना? अच्छा, तो देखिए, सॉरी थ्री पॉइंट वन फोर बटे सोलह, जरा इसको सॉल्व करो, ये वैल्यू कितनी आ रही है, ये वैल्यू जितनी आएगी वो जान के आपको मजा आ जाएगा और यहीं से एक नया फॉर्मूला ईजाद हो जाएगा, यहीं से एक नया फॉर्मूला ईजाद हो जाएगा, वो फॉर्मूला जो आपने शायद अभी तक न पढ़ा हो। और मेरा आज की क्लास का पहला क्वेश्चन ही इसी फार्मूले पे है, मेरा आज का क्वेश्चन ही इसी फार्मूले पे है। एक बच्चा कह रहा है बारह आ जाएगा, और लोग चेक कर लें, और लोग चेक कर लीजिए क्या इसका आंसर बारह आएगा। बिल्कुल सही बात है, इसका आंसर बारह ही आएगा बच्चों। तो बारह यहाँ पुट कर दोगे तो फार्मूला आएगा H F is equal to F L Q square upon बारह डी के power five. This is the formula. क्या जानकारी मिली हमें? हमें क्या जानकारी मिली कि हेड लॉस का सिर्फ एक फॉर्मूला नहीं होता, हेड लॉस का सिर्फ एक फॉर्मूला नहीं होता है, कई फॉर्मूले होते हैं और खास तौर पे दो फार्मूला तो होता ही होता है। एक एफ, एक डिस्चार्ज के फॉर्म में होता है, क्यू के फॉर्म में, और एक वेलोसिटी के फॉर्म में होता है। बोलो यार, are you getting my dear friends, are we clear? Thumbs up करके बताओ, ऐसे पढ़ा था कभी? डिटेल भी कर दिया, पूरा समझा भी दिया आपको, और आपको मैंने बता भी दिया कि ये चीज आई कहाँ से। रटना नहीं पड़ेगा, मैं ये नहीं कहता कि आप इसको पूरा डिटेल रटें, इसको डिटेल पढ़ें, लेकिन रटना नहीं पड़ेगा। कम से कम समझ में तो आ गया कि बहुत आसान है सर, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। समझ में आ गया हो थम्स अप करके सब लोग एक बार बताएं, तब मैं आगे बढ़ता हूं।
ठीक है, यानी देखिए क्या समझे हम, हम क्या समझे कि हम अगर मेजर लॉस की बात करें, हमने क्या समझा, अगर हम मेजर लॉस की बात करें तो मेजर लॉस क्यों होता है, मेजर लॉस क्यों होता है, it is due to friction, it is due to friction. और it is due to friction में जो हेड लॉस होगा, जो हेड लॉस होगा, इसके दो फॉर्मूले हैं, इसके दो फॉर्मूले हैं। एक फॉर्मूला है H F is equal to F L V square upon two G D, और दूसरा फॉर्मूला है H F is equal to, H F is equal to क्या आया है देखो, F L Q square, F L Q square upon twelve D के पावर फाइव, यही ना, ट्वेल्व डी के power five. We have two formula, हमारे पास दो दो फार्मूले हैं, एक इधर है हमारे पास और एक इधर है हमारे पास, एक ये है एंड अनदर इज दिस। ये किसके लिए है, ये इन टर्म्स ऑफ वेलोसिटी। जो पढ़ो डिटेल में पढ़ो, नहीं तो मत पढ़ो। ये किसमें है, इन टर्म्स ऑफ डिस्चार्ज। बोलो भाई, समझ में आया? समझ आ गया, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है सर। हाँ, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। Concept clear, it is well, very well, ठीक है ना, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत सिंपल बातें हैं। बस ये जानना जरूरी है कि मेजर लॉस, मेजर लॉस जो होता है वो उसके दो फार्मूले हैं, ये दोनों फार्मूले आपके दिमाग में होने चाहिए, ठीक है ना। Head loss due to friction, head loss due to friction के कितने फार्मूले हैं, दो फार्मूले हैं, एक ये, हाँ डार्सी वेसबैक इक्वेशन बोल सकते हैं आप, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। Actually this is all about having knowing the formula, formula याद होना चाहिए आपको। क्लियर हो गया बच्चों? अगर क्लियर हो गया तो हम पहले सवाल की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। हाँ, क्योंकि पहला सवाल ही हमारा इस पे था। मुझे ये क्यों बताना पड़ा, क्योंकि पहला क्वेश्चन ही हमारा इस पे है। अब पहला क्वेश्चन लगवाते तो आप कहते सर हम तो ये पढ़े नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर बच्चे ना एक ही फॉर्मूला पढ़े होते हैं, H F is equal to four F L V square upon two G D, सिर्फ यही पढ़े होते हैं और इस पे सवाल आने की संभावनाएं कम है। पहला सवाल हमारा इस फॉर्मूले पे था, इसलिए मुझे ये बताना पड़ा। अब आइए लौट के चलते हैं पहले सवाल की तरफ, काफ़ी आगे निकल भी आए हैं, पहले सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। पहला सवाल ये है, पहला सवाल ये है, लगाइए, पहला सवाल ये है, लगाइए।
पहला सवाल इसी फॉर्मूले पे है। किस फॉर्मूले पे? H F is equal to F L Q square upon twelve D के पावर फाइव। मुझे लगता है अब मुझे लगवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने सवाल तो समझा ही दिया आपको, मैंने फॉर्मूला पूरा डिराइव करा दिया। तो F L Q square upon twelve D के पावर फाइव इसी पे लगाना है। क्या कह रहा है? Pipe having length of 200 metre and dia 200 mm diameter with the friction factor this is to be replaced by a this diameter pipe friction factor this to convey the same quantity of flow. The equivalent length of the new pipe for the same head loss will be. क्या पकड़ना? आखिरी line, same head loss. Same head loss का मतलब है कि दिया है H F one is equal to H F two, तो क्या हो जाएगा? F one L one Q one का whole square upon twelve D one के power five is equal to F two L two Q two का whole square upon twelve D two के पावर फाइव। ये है, इसी फॉर्मूले में पुट करो, सारी वैल्यूज दी हुई हैं, जो वैल्यू नहीं दी हुई है उसका आंसर फटाक से निकल के आ जाएगा। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ऐसे सवाल नहीं लगाओगे तो कॉन्सेप्ट नहीं बिल्ड होगा, और कॉन्सेप्ट नहीं बिल्ड होगा बच्चों तो जेई की तैयारी बहुत अच्छे से हो जाएगी, जेई का एग्जाम नहीं निकलेगा। एग्जाम निकालने के लिए you have to very much clear about your concept, you have to be very much good in your concept, in your subjects. बताओ क्या आएगा, क्या आंसर आएगा बताओ, क्या आंसर आएगा बताओ। सबकी वैल्यू दी हुई है, सबकी वैल्यू दी हुई है, each and everything is given, just put the values and find the answer, just put the values and find the answer. कुछ लोग कह रहे हैं ए पार्ट आएगा, नहीं डी पार्ट, दीपक यादव ने कहा है डी पार्ट, बाकी लोग कुछ कह रहे हैं, बाकी लोग कुछ नहीं कह रहे हैं। दीपक का आंसर बिल्कुल सही है, जो लोग नहीं कुछ कह रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि वो लोग भी कुछ कहें, डी ही आंसर आएगा। मैंने अभी पूरा फार्मूला डेरिवेशन किया है बच्चों, तो अब मैं इसको क्या सवाल लगवाऊंगा। एफ वन दिया है, एल वन दिया है, क्यू वन दिया है, डी वन दिया है, एफ टू दिया है, एल टू दिया है, नहीं एल टू पूछा है, क्यू टू डी टू दिया है, सारी वैल्यू पुट करोगे आंसर आ जाएगा। डी आंसर आएगा आठ हज़ार मीटर। लगाने की ज़रूरत तो नहीं है ना, <clears throat> ठीक है ना। आपको अगर हम एक एक सवाल लगवाएंगे तो हम आपको मानसिक रूप से अपाहिज बना देंगे। अपाहिज नहीं बनना है ना आपको, तो दौड़ना है खुद के कदमों पे, खुद के पैरों पे। खुद के पैरों पे कब दौड़ेंगे? हम आपको तैरना सिखाने के लिए पीठ पे लाद के नहीं सिखाएंगे, हम आपके बगल में तैरते हुए आपको तैरना सिखाएंगे कि तैरना कैसे, तैरा कैसे जाता है। बाकी एफर्ट आप लगाइए, सब कुछ तो सिखा दिया आपको, पूरा फॉर्मूला ही डेरिवेशन कर दिया। बात अच्छी लगी, समझ में आया? बोलो भाई, आगे बढ़ा जाए, थम्स अप करके बता दिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं बच्चों।
क्वेश्चन नंबर वन क्लियर हो गया होगा। आज थोड़ा सा टाइम किल हो गया ना कॉन्सेप्ट बताने में, लेकिन वो ज़रूरी है। अगर वो कॉन्सेप्ट नहीं पता होगा तो फिर आप कैसे क्वेश्चंस कर पाएंगे। कॉन्सेप्ट बताना ठीक लगा या फिर सीधे क्वेश्चन ही लगवाना चाहिए था? हाँ, कॉन्सेप्ट एंजॉय किया आपने? अगर कॉन्सेप्ट एंजॉय किया हो तो बताइए, ठीक है। कॉन्सेप्ट एंजॉय किया आपने, किस तरह से फॉर्मूला निकलवाया गया। हम लोग क्वेश्चन नंबर टू की तरफ आगे बढ़ेंगे। ये क्वेश्चन नंबर टू है, क्वेश्चन नंबर टू लगाइए। सारे क्वेश्चन थोड़े से एडवांस लेवल के हैं, लल्लू बुद्धू क्वेश्चन लेके नहीं आया हूं, थोड़े से एडवांस लेवल के हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू लगाइए, टू का आंसर बताइए। टू का आंसर क्या? टू का सिर्फ फॉर्मूला बता दीजिए, तब भी मैं समझ जाऊंगा कि आपको बात पकड़ में आ गई। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर बताइए और आंसर के साथ साथ फॉर्मूला भी बताइए, तब मैं समझूंगा। इसका मैं किसी दिन ना डेरिवेशन, किसी दिन किसी दिन मैं इसका डेरिवेशन कराऊंगा। आज डेरिवेशन तो नहीं करा रहा हूं, लेकिन आपको डायरेक्ट फॉर्मूला मैं लिख दूंगा अभी, ठीक है। ठीक है, अच्छी बात है, कॉन्सेप्ट एंजॉय किया आपने, अच्छी बात है। मैं स्क्रीन से हट जा रहा हूं, आप एक बार देख लीजिए। ये फॉर्मूला पहले आपने पढ़ा होगा, सेकंड का कुछ लोग कह रहे हैं डी है। किस फार्मूले के तहत आप कह रहे हैं कि डी है? फॉर्मूला क्या है? Formula, this is the formula ना, दिस इज द फॉर्मूला। अगर आप कह रहा है कि स्टीडी लेमिनार फ्लो है, given discharge through the circular pipe of a diameter d, the head loss is proportional to, तो यहां से देखो एच एफ को देखोगे, अगर एच एफ को अगर देखोगे तो it is inversely proportional to D के पावर फोर, और यहां से मिलाओगे तो ये ऊपर जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा H F in proportional to D के power minus four. Correct answer is D part. केवल एक सवाल आपके पूरे कॉन्सेप्ट की ना, पूरा कॉन्सेप्ट की बिल्डिंग कर देता है। एक अच्छा सवाल और एक खराब सवाल आपका टाइम बर्बाद करता है। <clears throat> You, you should very much you should very much uh, clear about the uh, about the questions. कौन से क्वेश्चन चूज करने हैं, कौन से क्वेश्चन चूज नहीं करने हैं, प्रिपरेशन फेज के किस फेज में कैसे सवाल लगाने हैं, आसान सवाल कब करने हैं, थोड़े से डिफिकल्ट सवाल कब करने हैं, ज़्यादा डिफिकल्ट सवाल कब करने हैं, डिफिकल्ट सवाल से क्या सीखने को मिलेगा, उस सीखने को जो मिलेगा उसको कैसे रखेंगे साइड में बचा करके। बात समझ में आया ना?
क्वेश्चन नंबर थ्री, ये देखिए, ये सवाल इतना फाइन सवाल है, इतना प्यारा सवाल है कि पूछिए मत, बहुत प्यारा सवाल है। और कुल मिलाकर के एक लाइन का सवाल है, कुल मिलाकर के ये एक लाइन का सवाल है, एक लाइन का सवाल है। जो कर लिया वो कर लिया फटाक से। कुछ लोग आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग ए पार्ट कह रहे हैं, कुछ लोग बी पार्ट कह रहे हैं। क्या कह रहा है? Centre line velocity of a pipe flow is 2 metre per second. What is the average flow velocity in the pipe pipe if the Reynolds number is of the flow is given 800। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा सवाल। इस सवाल को लगाने से पहले मुझे आप लोग ये बताइए कि इस सवाल में रेनाल्ड नंबर की वैल्यू क्यों दी हुई है? इस सवाल में रेनाल्ड नंबर की वैल्यू क्यों दी हुई है? सवाल में रेनाल्ड नंबर की वैल्यू से वो क्या आपको जानना चाहता है, क्या आपको बताना चाहता है, बताइए। इस क्वेश्चन में रेनाल्ड नंबर की वैल्यू क्यों दी हुई है? What is the reason behind this thing कि रेनाल्ड नंबर की वैल्यू क्यों दिया हुआ है? कमेंट करके बताइए, कमेंट करके बताइए कि रेनाल्ड नंबर का वैल्यू क्यों दिया हुआ है। What is the cause of giving the value of Reynolds number, what is the reason of giving the value of Reynolds number? क्यों रेनाल्ड नंबर क्यों दे दिया है भाई, क्या बताना चाह रहा है रेनाल्ड नंबर दे करके, बताइए। हाँ, रेनाल्ड नंबर दे करके वो बताना चाहता है कि the flow is laminar. Reynolds number दे के बताना चाहता है, very good Samiksha, the flow is laminar. Reynolds number दे करके बताना चाहता है वो कि द फ्लो इज लेमिनार। अब लेमिनार फ्लो हो गया, अगर लेमिनार फ्लो हो गया तो फिर आपसे पूछा क्या है, कह रहा है centre line velocity, centre line velocity in a pipe flow is 2 metre. Centre line से मतलब क्या है? सेंटर लाइन से मतलब है मैक्सिमम वेलोसिटी, क्योंकि लेमिनार फ्लो में मैक्सिमम वेलोसिटी कहाँ मिलती है? सेंटर पे मिलती है। बात समझ में आया ना? सेंटर लाइन वेलोसिटी मतलब मैक्सिमम दिया हुआ है, यानी जो वैल्यू दी हुई है वो वी मैक्स की वैल्यू है 2 मीटर पर सेकेंड। तो जब वी एवरेज आपसे पूछा है और लेमिनार फ्लो है तो वी एवरेज कितना होता है? वी मैक्स बाई 2, तो 2 बाई 2, 2 बाई 2 कटेगा तो 1 आ जाएगा। आंसर इज सी पार्ट। कितना आसान क्वेश्चन है ना, कितना सिंपल क्वेश्चन है, लेकिन कितना कंसेप्चुअल बेस्ड है। कॉन्सेप्ट बिल्कुल सजा सजा के परतों में रखा गया है, कैलकुलेशन में कुछ नहीं है, बहुत सिंपल है। एक इस सवाल को लगाने में मुश्किल से कितना चाहिए? मुश्किल से आपको चाहिए 10 सेकेंड।
उसको तो चाहिए दस सेकेंड जो सवाल को समझ गया। जो सवाल को नहीं समझा वो तो दस मिनट में भी नहीं लगा पाएगा, क्योंकि उसको कई चीज़ें पता ही नहीं चल पाएंगी। सेंट्रल लाइन वेलोसिटी क्या है, ये फॉर्मूला कैसे लगा दिया उठा करके, हाँ, लेमिनार फ्लो में किस तरह वेरी करता है फॉर्मूला, ये आठ सौ लेमिनार फ्लो की रेनॉल्ड नंबर की वैल्यू क्यों दी हुई है, इन तमाम सारी बातों को समझ ही नहीं पाएगा आदमी। समझ में आया बच्चों? बोलो यार, क्लैरिटी हुई आपको? वन आंसर आया ना? <clears throat> ठीक है, वन आंसर आ रहा है कुछ लोग का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ आगे बढ़ते हैं। ये सवाल थोड़ा सा थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल पे हो गया है, इसलिए इस क्लास में इसको नहीं करा रहे हैं, हम बढ़ जा रहे हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। ये सवाल सिंपल है, ये आपके लेवल का है, ये लगाइए। ये सवाल, सवाल का लेवल देख रहे हैं आप ना, किस कितने अच्छे सवाल हैं, कितने खूबसूरत सवाल हैं, एकदम कॉन्सेप्ट आपको बना देंगे बढ़िया शानदार तरीके से। ये सवाल लगाइए, बहुत सिंपल सवाल है, बहुत फेमस सवाल है, बार बार इस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन आते हैं, बार बार आते हैं, एक बार नहीं बल्कि बार बार आते हैं। ये तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा डिटेल, अगर आप इसको पढ़ना चाह समझना चाहते हो तो पढ़ना ही पड़ेगा। कुछ लोग बी कह रहे हैं, कुछ लोग ए कह रहे हैं, बी और ए जवाब आ चुका है, सी और डी भी आ जाए। ठीक है। H F is equal to क्या होता है? Head loss is equal to H by three होता है ना। तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए? A part, one third of the total head at the inlet. समझ में आया ना? Power is directly proportional to one third, one third, A part, A part, काफी लोग का आंसर आ गया है। ठीक है, अच्छी बात है, अच्छी बात है। आगे बढ़ा जाए, इस सवाल को लगाइए। ये सवाल क्या है? ये सवाल बहुत ही अच्छा सवाल है, मतलब it's a very good question, और ये very important type of question भी है। It's a very very important type of question, very very important type of question. ये जान लो ना कि अगर पाइप फ्लो से न्यूमेरिकल सवाल बनेगा, अगर पाइप फ्लो से न्यूमेरिकल सवाल बनेगा तो इस तरह के सवाल आने की संभावना शत प्रतिशत है। हाँ, चॉकलेट टाइप क्वेश्चन था।
ठीक है, ये सवाल लगाइए। ये सवाल चॉकलेट वाला क्वेश्चन है, ये जो लगाए उसको बड़ी वाली चॉकलेट उसको मिलनी चाहिए। ये सवाल बड़ी वाली चॉकलेट डिजर्व करता है जो बच्चा लगाएगा। बहुत अच्छा सवाल है, बहुत अच्छा। राहुल सिंह कुशवाहा, इतनी जल्दी जवाब नहीं आएगा बेटा इसका, इतनी जल्दी जवाब नहीं आएगा। हाँ, माइनर टाइप ऑफ लॉसेस, ओ हो हो हो, दिल दुखती रग छेड़ दिया मुकेश ने कि सर आपने माइनर टाइप ऑफ लॉसेस पढ़ाया नहीं और आप सवाल पूछ रहे हैं। ठीक है, सही करें, नहीं बताऊंगा इसको, इसको मैं ना नेक्स्ट क्लास में एक्सप्लेन करूंगा जब माइनर लॉसेस पढ़ा दूंगा। अरे बिल्कुल सही बात आपने कहा कि सर आपने तो अभी माइनर वाले लॉसेस पढ़ाए नहीं हैं और आप ये वाला सवाल पूछ लिए। कुछ लोग जवाब दे भी रहे हैं, वेरी गुड, लेकिन मैंने अगर नहीं पढ़ाया है तो मेरा हक नहीं बनता कि मैं ऐसे सवाल पूछूं जो कि माइनर लॉसेस पर हैं। बात समझ में आया ना? चलिए एक काम करते हैं, इसका आंसर बता दे रहा हूं मैं आपको, आप लोग मुझे याद दिलाइएगा कल की क्लास में मैं जब माइनर लॉसेस पढ़ाऊंगा आपको तो इसी सवाल को एक्सप्लेन कर दूंगा बढ़िया से। हालांकि सवाल में कुछ है नहीं, बहुत सिंपल सा सवाल है, लेकिन चूंकि आपका कहना है कि सर आपने माइनर लॉसेस वाला करा, कराया नहीं अभी, तो मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा टुमारो नेक्स्ट क्लास में कि कैसे ऐसे हो गया। जैसे आज मेजर लॉस समझा दिया ना तो आप फटाफट कर ले गए, ऐसे ही माइनर लॉस कल समझा देंगे तो आप फटाफट कर ले जाओगे, दिक्कत नहीं आएगी। बात समझ में आया ना? वैसे डी होगा। ये सवाल इतना पॉपुलर है कि कितने लोगों को तो रट गया होगा इसका आंसर, कितने लोगों को इसका आंसर ही रट गया होगा। नौ बटे सोलह इसको देख करके टिक कर देते हैं। It is very popular question, बहुत पॉपुलर है ये। समझ में आ रहा है? तो कल हम लोग इसको एक्सप्लेन भी कर देंगे। आज माइनर लॉसेस कराया नहीं है तो इसलिए नहीं करा दे रहे हैं आपको। तो आज बच्चों क्लास हम यही कंक्लूड करते हैं। शिवेन जी आएंगे और वो क्लास लेंगे आ, कास्टिंग की, ठीक है। तो शिवेन सर आ गए हैं, टाइम है। अच्छा, तो आज मेरे को कॉन्सेप्ट भी बताना था और फिर आपको क्वेश्चंस भी कराने थे। मेरा स्वास्थ्य थोड़ा सा आज ठीक नहीं था, इसलिए थोड़ा सा मैं कम ऊर्जा के साथ आपके सामने प्रस्तुत हुआ, ठीक है। तो कल फिर मेरी मुलाकात होगी। कल के क्लास में मुख्य रूप से माइनर लॉसेस का कॉन्सेप्ट बताऊंगा मैं आपको, और पूरा माइनर लॉसेस चुटकियों में आपको एक्सप्लेन कर दिया कर दिया जाएगा कि किस तरह से sudden contraction, sudden expansion, exit losses, entry losses, हाँ, बेंड लॉसेस, ये सारी चीज़ें होती हैं। कल मैं इसको डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आपको दे दूंगा। आज की क्लास हम लोग यहीं कंक्लूड करते हैं। होप कि आपने ये क्लास एंजॉय किया होगा, आपको अच्छा लगा होगा। एक ज़रूरी सूचना है शिवेन सर की क्लास से रिलेटेड, जिसे मैं यहाँ शेयर कर देना चाहता हूँ। जो लोग जुड़े हैं वो बने रहे मेरे साथ में। An important information is there, an important information about Shiven sir classes. Shiven sir की क्लासेस से जुड़ी एक इंपॉर्टेंट सूचना है, ठीक है ना। एक इंपॉर्टेंट सूचना ये है कि शिवेन सर 22 तारीख को, 22 यानी कल ना सर, 22 जुलाई, 22 जुलाई को, 23 जुलाई को और 24 जुलाई को उपलब्ध नहीं रहेंगे। किसी इंपॉर्टेंट काम से सर को बाहर जाना है, आउट ऑफ द सिटी रहेंगे, तो तीन दिन सर की उपलब्धता नहीं रहेगी। लेकिन जैसा आपसे प्रॉमिस हुआ है, उपलब्धता सर की नहीं रहेगी तो कोई बात नहीं है, सर क्वेश्चंस नहीं कराएंगे, लेकिन इन तीन दिनों पर तीन क्लास शिवेन सर के द्वारा पढ़ाई हुई क्लास ही आपको हमारे चैनल पे ठीक छः बजे सिक्स पी एम पे जैसे मिलती है उसी तरह मिलेगी। और इन क्लासेस का टॉपिक क्या होगा, इन क्लासेस का टॉपिक क्या होगा, 22 तारीख को आपको क्रिस्टलोग्राफी, ओके, तो क्रिस्टलोग्राफी पे क्लास आपको मिलेगी, पहली क्लास आपको मिलेगी 22 तारीख को, और क्रिस्टलोग्राफी की दूसरी क्लास आपको मिलेगी 23 तारीख को। और 24 तारीख को कौन सी क्लास मिलेगी? Destructive testing. क्लासेस रुकेंगी नहीं, बस ये है थोड़ा सा चेंज कर दिया गया है कि सर उपलब्ध नहीं है तो सर ने वीडियो रिकॉर्ड कर दिया है और वो वीडियो प्रीमियर होगा, आप क्लासेस देख सकते हैं। और निश्चित रूप से ये वो कॉन्सेप्ट हैं जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। बात समझ में आया बेटा? तो मैं सूचना पहले ही दे दे रहा हूं कि आपको क्लास मिस नहीं करना है। और अच्छी बात यह है, ये मैं सूचना क्यों दे रहा हूं कि आप थोड़ा सा पहले से पढ़ करके तब क्लास देखना, तो आपको और मजा आएगा क्लास पढ़ने में। एक बार आप जरा घर पे देख लेना, जो भी बुक आप फॉलो करते हो, कि क्रिस्टलोग्राफी का कॉन्सेप्ट क्या होता है। 22 और 23 तारीख को सर का क्रिस्टलोग्राफी वाला वीडियो प्रीमियर होगा, मतलब लाइव होगा, चलेगा इस पे। और डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग की क्लास होगी 24 तारीख को, यानी 22, 23, 24 में आपको दो कॉन्सेप्ट भी सीखने को मिल गए। You will be very much clear about the crystallography as well as the destructive testing. So this is the plan. As we are committed to provide the quality education for my dear students, we are, if there is any issue about the availability of the faculties, we are here to provide you the recorded lectures or, uh, we are here to provide you the concept classes. But कुछ न कुछ ज़रूर इस चैनल पे आपको मिलेगा जिससे कि किसी तरह का कोई आपको लैक ना हो। आज की क्लास इतना ही। हमेशा की तरह मैं आपसे कहता हूँ, पॉजिटिविटी बना के रखिए आसपास और सकारात्मक तरीके से पढ़ाई करते रहिए। कल फिर 5 बजे मुलाकात होगी, तब तक के लिए धन्यवाद।